नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे incisional hernia के बारे में। incisional hernia क्या है, ये कैसे होता है, इसके होने के क्या कारण हैं, इनके क्या-क्या ट्रीटमेंट हो सकते हैं, सर्जरी ना करवाएं तो इसके क्या Complication हो सकते हैं और सर्जरी के बाद Recovery कैसी रहेगी। incisional hernia का मतलब है कि पहले एब्डोमेन पे कोई इंसिजन लगा है, यानी कि किसी तरह का कोई operation हुआ है, जिसके बाद जो स्किन के नीचे एक हार्ड फेशिया रहता है उसमें वीकनेस हो गई है और वहाँ से आंत या फैट बाहर को आ रही है। जैसे कि आपने बाकी वीडियोस में देखा होगा कि अम्बिलिकल hernia या कोई और पैराअम्बिलिकल hernia या वेंट्रल hernia में इसी शीथ के थ्रू कोई स्ट्रक्चर बाहर को आता है, लेकिन उन कंडीशंस में पहले यहाँ पर कोई operation नहीं हुआ होता, यहाँ पर कोई इंसिजन नहीं लगा होता, इसलिए उन्हें incisional hernia नहीं कहते। और वो hernias जो पहले किसी सर्जरी के बाद हुए हैं उन्हें ही हम incisional hernia का नाम देते हैं। किसी भी सर्जरी, स्पेशली ओपन सर्जरीज के बाद जब बड़े कट लगते हैं तो फेशिया वीक हो सकता है और उसके बाद यहाँ से hernia बन सकता है। ये कहाँ कहाँ हो सकता है? ये पूरे पेट में कहीं भी हो सकता है जहाँ पर भी कोई सर्जरी हुई है, जैसे कि अपर एब्डोमेन में अगर गॉल ब्लैडर सर्जरी ओपन हुई है या अपेंडिसेक्टमी आपका ओपन हुआ है या पहले कोई हिस्टेरेक्टमी हुई है, सिजेरियन हुआ है, किसी तरह पे कोई भी कट हो, इवन दूरबीन के ऑपरेशन में भी रेयरली ये hernias बन सकते हैं। इनके Symptoms क्या होंगे? वेल, जैसे बाकी hernias में हमें एक स्वेलिंग देखने को मिलती है जो खांसी करने पे बढ़ती है या एक्सर्शन करने से बढ़ती है और रेस्ट करने से कम हो जाती है, वैसे ही इन hernias में भी सिमिलर Symptoms ही आपको नजर आएंगे। फ़र्क ये रहेगा कि एक कट होगा जहाँ पर पहला operation हुआ है और वहीं से ये hernia भी आपको बाहर आता हुआ नजर आएगा। अगर हम टाइम से सर्जरी ना करवाएं तो बाकी hernias की तरह इसमें भी ऑब्स्ट्रक्शन हो सकती है, hernia परमानेंटली बाहर रह सकता है, आपकी आंत काम करना बंद कर सकती है, बहुत वॉमिटिंग और पेट में स्वेलिंग हो सकती है, आंत गल सकती है और एक सिंपल सा जो operation से ठीक होने वाला hernia था वो कॉम्प्लेक्स hernia बन सकता है और जानलेवा भी हो सकता है। इसका इलाज क्या है? वेल, किसी भी hernia में operation ही इसका इलाज है, हम इसे दवाइयों से ठीक नहीं कर सकते। अगर आपको incisional hernia का डायग्नोसिस बना है तो जल्द से जल्द इसका operation करवाइए, इसे डिले कर कर इससे खतरा मोल ना लीजिए। incisional hernia की सर्जरी ओपन सर्जरी से भी की जा सकती है और लेप्रोस्कोपिकली भी की जा सकती है, लेकिन ज़्यादातर केसेस में दूरबीन से operation करवाने से इसमें ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं। क्योंकि incisional hernias बहुत टाइप के हो सकते हैं, इनके साइज़ अलग-अलग हो सकते हैं, ये मल्टीपल भी हो सकते हैं, तो एक गिवन केस में आप अपने डॉक्टर से डिस्कस कीजिए और जानिए कि कौन सा मेथड आपके लिए बेस्ट रहेगा। ओपन सर्जरी में hernia के ऊपर ही कट लगाया जाता है, जो फेशिया है उसमें जो कंटेंट्स आ गए हैं उन्हें वापस करके फेशिया को क्लोज करते हैं और उसके ऊपर जाली बैठाते हैं। जबकि दूरबीन के operation में पेट के अंदर एक छोटे से होल से कैमरा डालकर साथ में दो इंस्ट्रूमेंट्स डालकर जो फेशिया के थ्रू कंटेंट्स जा रहे हैं यानी आंत या फैट, उसे वापस पेट में लाया जाता है, उस होल को बंद कर दिया जाता है और पेट के अंदर ही अंदर से एक जाली बैठा दी जाती है। फ़र्क यह है कि पेट के अंदर जाली डालने से hernia का दोबारा होने का रिस्क कम हो जाता है, क्योंकि उसके बाद अगर किसी कारण ये प्रेशर बढ़ता है तो जो जोर है वो मैश का होल की तरफ ही लगता है और वो होल से दूर नहीं जाती।
जबकि अगर हम ऊपर की तरफ मैश लगाएंगे तो अगर अंदर का प्रेशर बढ़ता है तो इससे मैश हट सकती है और hernia दोबारा हो सकता है। इसके अलावा अगर हम ओपन सर्जरी में जाली डालते हैं, जितना हमने इंसिजन दिया है यानी कट लगाया है, हम उतनी ही जाली डाल सकते हैं, जबकि दूरबीन में हम जाली को फोल्ड करके पेट के अंदर ले जा सकते हैं जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जगह होती है और हम एक बड़ी जाली डाल सकते हैं, जिससे भी hernia का दोबारा होने का रिस्क कम रहता है। इसके अलावा ओपन सर्जरी में इसमें एक पाइप डालनी पड़ सकती है ड्रेन की तरह, ताकि जो पानी बन रहा है वो उसमें निकलता रहे और कुछ दिन आपको वो ड्रेन अपने साथ कैरी करनी पड़ सकती है, जबकि दूरबीन के ऑपरेशन में ऐसी ज़रूरत लगभग नहीं पड़ती। ओपन hernia के मुकाबले दूरबीन से पेन भी कम रहता है, Recovery फास्ट होती है और आप जल्दी ही अपने घर वापस जाकर अपने नॉर्मल रूटीन में वापस आ सकते हैं। Incisional hernias के कुछ रिस्क फैक्टर्स रहते हैं कि अगर आपके पिछले ऑपरेशन में घाव में कुछ इन्फेक्शन हो गया है या पेशेंट की जनरल कंडीशन अच्छी नहीं है, उसमें प्रोटीन की कमी है, उसमें हेल्थ अच्छी नहीं है या उसको कोई और सिस्टमिक डिजीज़ है, तब इन कंडीशंस में उसको incisional hernia का रिस्क बढ़ जाता है। इसके अलावा अगर किसी भी ऑपरेशन के बाद आपको पेट का प्रेशर बढ़ता है, यानी चाइल्ड बेयरिंग होती है या क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन या कफ रहती है या आप बहुत जल्दी हैवी एक्टिविटी करने लगते हैं, तब भी इस hernia का रिस्क आप में बढ़ सकता है। तो किसी भी सर्जरी के बाद कुछ देर एटलीस्ट एक से डेढ़ महीना आप ये सारी एक्टिविटीज़ मत कीजिए, हैवी काम नहीं कीजिए, खांसी या कॉन्स्टिपेशन या यूरिन का प्रॉब्लम है तो उसके जल्द से जल्द दवाई लीजिए और दोबारा इस hernia को होने से बचाइए। सो वी होप कि वीडियो देखकर आपको incisional hernias के बारे में पता चला होगा और आप या आपके आसपास कोई इससे पीड़ित है तो आप उसका अच्छे से इलाज करा पाएंगे और एक नॉर्मल हेल्दी लाइफ में वापस आ पाएंगे। If you like our videos, kindly like, share and subscribe. We'll continue to make more interesting content like this. Thank you.